सबसे बढ़िया चीज़ हमें यही लगी अ, कह सकते हो कि मेरे पास बहुत सारे रिज्यूमे आए थे, लेकिन मतलब ये चीज़ें देख करके मैंने आपको सेलेक्ट इसलिए कर लिया कि भाई आपको क्या लगता है कि जो कंपनियाँ होती हैं, जैसे चाहे सर्विस बेस्ड हो या मतलब कोई भी हो, तो उसका एक प्रोसेस क्या रहता है, जनरल प्रोसेस क्या है जो आपने internship के लिए फॉलो किया और आपने उसको क्रैक किया? तो जैसे हमारे पास बहुत सारे स्टूडेंट मैसेज करते हैं कि सर अ, मतलब मुझे चीज़ें आती तो हैं, मैंने रिज्यूमे भी बना लिया, लेकिन अब कंपनियों को अप्रोच कैसे करें, तो आपने कैसे अप्रोच किया था? मतलब ये सारी चीज़ सीखने में मतलब क्या एक मोटिवेशन रहा आपका? तो बहुत सारी चीज़ें पढ़नी होती है, college का सिलेबस होता है पढ़ने के लिए, अलग से प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पढ़नी होती है, फिर कोई फ्रेमवर्क पढ़ना होता है, साथ ही साथ में क्विज़ टेस्ट तमाम चीज़ें चलती रहती हैं।
हुँ। हुँ।
तो मतलब आप टाइम कैसे मैनेज करते हो इतने सारा काम करने के लिए?
हाँ।
तो मतलब आपने वो क्या रिसोर्सेज़ फॉलो किया या प्रेफ़र किया जब आप प्रिपेयर कर रहे थे? चीज़ें तो बहुत सारी चीज़ें लोगों को याद मतलब सीखनी होती हैं, लेकिन आपको क्या लगता है वो कौन-सी एक बहुत सबसे इंपॉर्टेंट स्किल है जो सीखनी चाहिए लोग को आईटी इंडस्ट्री पे करियर बनाने के लिए? तो learn code with durgesh ने कैसे हेल्प किया आप? ऑलराइट गाइस, तो हमारे पास है Vaibhav Agarwal और अभी ये स्टूडेंट है। सबसे खास बात यही कि अभी ये स्टूडेंट है और कंपनियों में ये internship ऑलरेडी पा चुके हैं। तो आज हम इनसे बात करेंगे और इनका एक्सपीरियंस शेयर करेंगे कि मतलब इन्होंने तैयारी कैसे की और मतलब कितना टाइम लगा इनको और कितनी मेहनत लगी इनको internship वगैरह लेने के लिए, और काफ़ी अच्छी अच्छी कंपनियों में ऑलरेडी ये प्लेस्ड हैं। तो Vaibhav Agarwal से जानेंगे। स्वागत है, स्वागत है आपका Vaibhav.
Thank you sir.
तो सबसे पहला क्वेश्चन है Vaibhav, अपने बारे में कुछ बताइए लोगों को।
Okay, so uh, मेरा नाम Vaibhav Agarwal है। Currently I am in third year. I am pursuing BTech in computer science and engineering from Vellore Institute of Technology. I have already done internship at Gupshup Smartbots and currently I am doing internship at Pelatro and I have also selected as a software technology analyst intern at Morgan Stanley. Yes sir.
तो यार सबसे बढ़िया चीज़ हमें यही लगी, जब मैंने स्टार्टिंग में तुम्हारी सीवी देखी थी तो सबसे बढ़िया चीज़ यही लगी थी कि यार अभी तुम थर्ड ईयर में हो और काफ़ी सीवी में आपने काफ़ी टेक्नोलॉजीज मेंशन कर रखी है और प्रोजेक्ट्स भी आपने बना रखे हैं और मतलब ऑलरेडी आप internship के लिए प्लेस्ड हो, ये बहुत बढ़िया चीज़ लगी। और सबसे बढ़िया चीज़ है कि आप थर्ड ईयर में हो, तो ये काफ़ी मतलब अ, कह सकते हो कि मेरे पास बहुत सारे रिज्यूमे आए थे, लेकिन मतलब ये चीज़ें देख करके मैंने आपको सेलेक्ट इसलिए कर लिया कि भाई बात ऐसे बंदे से करते हैं ना कि अभी पढ़ाई कर रहा है, साथ ही साथ में कंपनियों से ऑलरेडी अटैच है, internship कर रहा है, ठीक है। तो जैसा आपने बहुत सारी कंपनियों बताया, तो अब क्या मतलब आपको क्या लगता है कि जो कंपनियाँ होती हैं, जैसे चाहे सर्विस बेस्ड हो या मतलब कोई भी हो, तो उसका एक प्रोसेस क्या रहता है, जनरल प्रोसेस क्या है जो आपने internship के लिए फॉलो किया और आपने उसको क्रैक किया? क्या एक प्रोसेस होता है एक जनरल सी अगर बात करें तो?
Okay, तो जनरल देखिए, एक तो दो चीज आती है, कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग, डेवलपमेंट। अगर आपको डेवलपमेंट अच्छा आता है तो आप सेकंड और थर्ड ईयर से आराम से internship ले सकते हैं स्टार्टअप्स में। नए नए स्टार्टअप्स होते हैं, आप कहिए ठीक है मैं आपकी वेबसाइट बना दूंगा, आपका ये काम कर दूंगा, तो इजीली उसमें आप अप्लाई कीजिए, लिंक्डइन पे अप्रोच कीजिए, आपको क्या नाम है इंटरव्यू के लिए कॉल आएगी, वो आपके प्रोजेक्ट्स वगैरह देखेंगे, आपसे डिस्कशन करेंगे और मिल जाएगा। तो यही था, मैंने जुलाई में से मतलब स्टार्ट कर दिया था, फर्स्ट ऑफ जुलाई से, तो टेन से ट्वेंटी डेज में मैंने अराउंड बहुत सारी कंपनीज को किया, अपना भेजा, रेज्यूमे भेजा, अ, और भेजा मुझे क्या-क्या आता है, मेल भेजा मैं करने को तैयार हूँ, रेडी हूँ, तो वहाँ से मुझे मतलब 4-5 कंपनीज़ का आया था, तो देयर मैंने सबसे पहले गपशप में करी थी, तो वहाँ वो पहले
जी। इसमें क्या होता है जैसे हमारे पास बहुत सारे स्टूडेंट मैसेज करते हैं कि सर अ, मतलब मुझे चीजें आती तो हैं, मैंने रिज्यूमे भी बना लिया, लेकिन अब कंपनियों को अप्रोच कैसे करें? तो आपने कैसे अप्रोच किया था? जैसे आपने कहा मैंने बहुत सारी मेल्स भेजी थी, तो आपने मेल्स कहाँ पे भेज दी थी?
हाँ।
<laughs> मतलब कैसे अप्रोच किया था, सिंपल सी बात करें तो?
हाँ। हाँ, तो सिंपल सी देखिए सबसे पहले तो एक बात मैंने निकाली थी मतलब स्टार्टअप्स की लिस्ट मोस्टली यूनिकॉर्न्स और जो नए-नए स्टार्टअप्स होते हैं, कंपनी के बारे में मैं रिसर्च की थी कि क्या कंपनी करती है।
हाँ।
फिर उस हिसाब से एक जैसे पता रहता है ऐसे अ, कोई learncodewithdurgesh.com तो पता रहेगा hr@learncodewithdurgesh.com या career at the rate this is possibly their mail ID. तो मैं मोस्टली ऐसे लिखता था, लिंक्डइन पे मैं उनके सॉफ्टवेयर डेवलपर, एचआर, founder, CEO उन्हें कनेक्ट करता था, जो एक्सेप्ट करते थे उन्हें बताता था, बताइए और कोई ऐसी टेक स्किल्स है जो आपके यहाँ चाहिए सीखने को तो मैं I am ready to learn it.
बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ, हाँ।
तो मैंने गपशप में भी मैं नहीं जानता था रासा, मैंने पूरी रासा सीख ली, उन्होंने ही सिखाई एंड पूरा उन्हें चैटबॉट भी पूरे रेडीमेड बना के दे दिए, दो चैटबॉट मैंने बना के डिलीवर। तो मतलब आपको ये दिखाना होता है कि आप लर्न करने के लिए मतलब रेडी हैं, आप सीखने के लिए तैयार हैं।
हाँ, मतलब सिंपल सी बात है कि आपको रिसर्च करना पड़ेगा, थोड़ा बहुत ढूंढना पड़ेगा, लिंक्डइन वगैरह पे देखना पड़ेगा।
हाँ। हाँ, रिसर्च करना। हाँ।
अ, अगर आप कंपनी की लिस्ट बनानी पड़ेगी, आपको वेबसाइट्स पे जाके वहाँ पे कांटेक्ट ढूंढना पड़ेगा एंड then वहाँ पे अप्रोच करना पड़ेगा।
वही, वही, हाँ। हाँ, कॉन्टैक्ट।
तो आप सबसे पहले टेक्नोलॉजी सीखिए, सीवी बनाइए, उसके बाद आप जाके थोड़ा बहुत रिसर्च करिए, लिंक्डइन पे कांटेक्ट करिए, थोड़ा बहुत मतलब हाथ पैर मारने पड़ेंगे, ठीक है?
हाँ, बाकी हाँ, स्टेप। हाथ पैर मारना पड़ेगा मतलब और एकदम रिज़ल्ट नहीं आएगा, 15-20 दिन लग सकते हैं, मैं काफ़ी टाइम से ट्राई कर रहा था तो इसलिए।
ठीक है, तो बहुत बढ़िया आपने शेयर किया। तो जैसा आपने मैंने सीवी में देखा आपने बहुत सारी चीज़ें सीख रखी हैं, आपने स्मार्ट स्मार्ट बॉट या चैट बॉट वगैरह पे भी काम कर रखा है और टेक्नोलॉजी में आपने जावा भी कर रखा है।
जी।
तो college में हो अभी आप, तो मतलब टाइम कैसे मैनेज किया और साथ ही साथ में मतलब मतलब ये सारी चीज़ सीखने में मतलब क्या एक मोटिवेशन रहा आपका? जैसे मेन चीज़ होती है ना कि भाई चीज़ें सीखनी बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन मतलब क्या मोटिवेट करती हैं आपको कि आपने इतनी सारी चीज़ें सीख ली और अभी प्लेसमेंट भी ले लिया internship के लिए, तो वो कौन सा मोटिवेशन मोटिवेशनल पॉइंट है आपके लिए जो लोग कंसिडर कर सकते हैं?
नहीं, कुछ नहीं, मोटिवेशनल पॉइंट यही था, मैं कोई वेबसाइट वगैरह देखता था, मुझे इतनी अच्छी लगती थी और फ़ील आती थी कि हाँ, मैं भी अपनी एक ऐसी वेबसाइट बनाऊँगा तो अच्छा लगेगा। तो मैं एक्सप्लोर कर रहा था, मैंने देखा था स्प्रिंग बूट बहुत डिमांडिंग करियर है और मतलब बहुत अच्छी फ्रेमवर्क है यहाँ पे, अच्छा वो है। तो मैं स्प्रिंग बूट की मैं आपकी उस पे ही गया था, यूट्यूब चैनल पे आपकी देखी थी स्प्रिंग बूट की। फिर आपने उसमें पहली वीडियो में ही बताया था सर्वलेट जैसी ये सारी चीज़ें आती है, मैंने कहा कुछ नहीं आता, मैं उस टाइम सेकंड ईयर की स्टार्टिंग में था, मतलब थर्ड सेम में। तो मैंने कहा ठीक है अभी तो टाइम है, तो मैं आपके पूरी वो प्लेलिस्ट जैसे सर्वलेट जेएसपी पूरा बिल्कुल फ्लो वाइज में चला, तो लगभग मुझे 6 महीने 1 साल के अराउंड अच्छा लगा, तो मैं पूरा सारे servlet, JSP, Hibernate, Spring framework, MVC, Spring Boot मतलब सब कुछ कवर कर लिया।
अच्छा।
जो आपके प्रोजेक्ट्स थे वो बनाए, खुद से भी मैंने बहुत सारे प्रोजेक्ट बनाए, मेरे गिटहब पे 90 प्लस रिपॉजिटरीज़ है, मैं पूरे टाइम प्रोजेक्ट डेवलपमेंट करता रहता हूँ। तो बस वही सीखता रहा, मतलब टाइम बना रखा था, ये भी नहीं पूरे दिन कर रहे हैं कि आध दिन में 3-4 घंटे करना है, college का भी पढ़ना है, क्योंकि college का भी पढ़ना ज़रूरी तो ये था, मतलब रुका नहीं मतलब फर्स्ट ईयर से ही मैं था।
हाँ, चलो बहुत बढ़िया। हाँ, मतलब हाँ। चलो ठीक है। एक चीज़ मैं और पूछना चाहूँगा यार जब college में होता है मतलब कोई भी जैसे मैं भी था, आप भी हो college में, तो बहुत सारी चीज़ें पढ़नी होती है, college का सिलेबस होता है पढ़ने के लिए, अलग से प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पढ़नी होती है, फिर कोई फ्रेमवर्क पढ़ना होता है, साथ ही साथ में क्विज़, टेस्ट तमाम चीज़ें चलती रहती हैं।
हुँ। हुँ।
तो मतलब आप टाइम कैसे मैनेज करते हो इतने सारा काम करने के लिए?
हाँ।
टाइम या कोई जैसे कोई बिगिनर है या फ्रेशर है या college में है तो कैसे टाइम मैनेज कर सकता है?
हाँ।
मतलब टाइम मैनेजमेंट एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ होती है मुझे लगता है।
हाँ, हाँ। हाँ, मुझे भी यही लगता है तो मैं जो भी हूँ मैं मतलब ऐसा अपनी करनी नहीं चाहिए लेकिन मैं मानता हूँ कि मुझे टाइम मैनेज करना बहुत अच्छे से आता है। तो मैं मोस्टली मतलब मेरा ऐसा रहता था से मुझे डेली 2 घंटे अ, कोई प्रोजेक्ट बनाया है, 2 घंटे कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग करनी है, तो मुझे परवाह नहीं है मेरे क्या नाम है टेस्ट है, एग्ज़ाम है, कुछ नहीं है, मैं करूँगा वो 2 घंटे मैंने फिक्स दे रखा है और वो जो college का है वो हाथ के हाथ क्या नाम है अब तो ऑनलाइन में सर आपको भी पता है इतना बर्डन नहीं है। तो मतलब ओपन बुक पेपर्स होते हैं तो ईज़िली नोट्स बना के और क अ, college में जो सब्जेक्ट्स होते हैं computer network, operating system important subject होते हैं, कंपनीज़ में भी ज़रूरत पड़ती है। तो जो मोस्ट इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट होते हैं इनके बहुत प्रॉपर नोट्स बना के मैं प्रॉपर तरीके से पढ़ता था। बाकी सब्जेक्ट्स तो एग्ज़ाम से 1 हफ्ते पहले ही इज़िली स्टार्ट करके हो जाता था मैनेज और बाकी ये मैं करता रहता था।
मतलब अगर किसी को करना है म- ये सारी चीज़ें तो प्रॉपर टाइम अपना शेड्यूल कर ले कि हमें डेली ये प्रोग्रामिंग सीखनी है 2 घंटा, 3 घंटा ये करना है, तो मतलब अपने हिसाब से प्रॉपर मैनेजमेंट कर सकता है और आपका एग्ज़ाम्पल Vaibhav सामने है, ठीक है?
हाँ, पक्का। डेली इतना करना ही है। हाँ, वही। हाँ। हाँ, मतलब consistency is the key simple सी बात है।
अ <chuckles> कंसिस्टेंसी इज़ द की। चलो ये मतलब काफ़ी बढ़िया चीज़ आपने बताई कि मेन चीज़ तो कंसिस्टेंट आप किसी भी काम में रहोगे तभी आप आगे बढ़ पाओगे।
बस, वही, वही एक्स
चलो एक चीज़ मैं और पूछना चाहता हूँ यार, मतलब काफ़ी लोग कन्फ्यूज़ होते हैं च- और जैसे आईटी में बहुत सारी जॉब्स हैं और बहुत सारी जॉब अवेलेबल हैं, लेकिन मतलब अब रिसोर्सेस भी उसी हिसाब से ज़्यादा अवेलेबल हैं, इतने सारे यूट्यूब चैनल्स हैं, इतने सारे पढ़ने चीज़ें।
यस।
तो मतलब आपने वो क्या रिसोर्सेस फॉलो किया या प्रेफ़र किया जब आप प्रिपेयर कर रहे थे? कौन-कौन से रिसोर्सेस और लोग कौन-कौन से रिसोर्सेस प्रिपेयर कर सकते हैं या किस पे फोकस कर सकते हैं?
हाँ। हाँ। अच्छा, देखिए इससे मैं थोड़ा लंबा लेके जाता हूँ, इसे एक बात बताता हूँ। मुझे मतलब ऐसा था जब मैं स्टार्टिंग में सीख रहा था मुझे क्या एक्सप्लोर करना है, ऐसे कोई भी सीखने तो एक तो ये होता है फ्रेमवर्क सीखने ये नहीं कि बस जॉब मिल जाए। एक ये होता है कि हाँ, ठीक है एक्चुअली डिमांड में जो आप वहाँ जाके कंपनी में करेंगे। तो मैं यही चाहता था, मैंने कहा अभी तो ये सी प्लस प्लस ये सब सीखने सीनियर से पूछता था, ये आगे काम भी आएगा तो सीनियर बोलते थे आगे काम के लिए स्प्रिंग चीज़ें हम कंपनी में जो प्लेस देते, कहते हैं हम स्प्रिंग स्प्रिंग बूट ये यूज़ कर रहे हैं 2 साल से।
हाँ।
तो मैंने कहा क्यों ना मैं डायरेक्ट यही सीखूँ।
तो फिर मैं इसी पे ही एक्सप्लोर करने का तो मैंने बताया कि मुझे आपका यूट्यूब चैनल दिखा, उस पे मैंने देखा आपका, तो फिर मैंने वही पूरा पाथ फ़ॉलो किया, आपने बताया था सर्वलेट जैसे मतलब एवरीथिंग मैंने जावा का जितना भी सीखा, वहीं से मैं जावा स्टार्ट की, मुझे सी प्लस प्लस और कोई लैंग्वेज कुछ नहीं आती, मुझे बस जावा आती है, वो मुझे पूरी आती है।
हाँ। <laughs> अच्छा, स्प्रिंग बूट तक आती है, काफ़ी चीज़ें आप मतलब <laughs>
पूरी हाँ, स्प्रिंग बूट, माइक्रो सर्विसेज़ सब मतलब अब तो अच्छे से
चलो बढ़िया है। तो आ, आपने प्रिपरेशन की, अभी internship पे हो और काफ़ी चीज़ें मतलब आपके हाथ में है। तो अ, मतलब चीज़ें तो बहुत सारी चीज़ें लोगों को याद मतलब सीखनी होती हैं, लेकिन आपको क्या लगता है वो कौन-सी एक बहुत सबसे इम्पोर्टेंट स्किल है जो सीखनी चाहिए लोग को? आईटी इंडस्ट्री में करियर बनाने के लिए? बस एक बतानी है। जैसे देखो सीखने के लिए बहुत सारी चीज़ें सीख सकते हैं, ये मुझे भी पता है, बहुत सारी चीज़ें हैं।
बहुत चीज़ें।
तो अभी करंट के हिसाब से बता दो कि मतलब एक इम्पोर्टेंट चीज़ जो हेल्पफुल हो, ऐसा नहीं कि वह वो ज़रूरी हो। एक हेल्पफुल चीज़ हो जो सीख सके।
टेक स्किल या फिर non tech? Tech tech skill?
हाँ, टेक स्किल बता दो, एक टेक स्किल बता दो, एक नॉन टेक स्किल बता दो।
<laughs> Tech skill तो मैं यही बोलना चाहूँगा अ, डीएसए बोलूँगा फर्स्ट प्रायोरिटी क्योंकि पहला राउंड जो भी हो देखिए सर इसमें भी 2 चीज़ें आती हैं, एक तो आप कंपनी बेस्ड बड़ी-बड़ी एमएनसी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, तो उसमें पहला राउंड डीएसए होगा।
ये हाँ। हाँ, हाँ।
जैसे मॉर्गन स्टैनली में था तो मेरा पहला राउंड डीएसए का था, फिर इंटरव्यू में भी डीएसए पूछा गया, एचआर में प्रोजेक्ट वगैरह पूछे गए।
ठीक है। ठीक है।
और से सिंपल जो मैंने और भी internship की गपशप में, ये भी यूनिकॉर्न है, एक बहुत बड़ा स्टार्टअप है, पिलेट्रो में कर रहा हूँ, तो इनमें प्रोजेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं।
हाँ, हाँ, हाँ।
मैंने जैसे बोला इसमें कर रहा हूँ, मुझे स्प्रिंग बूट और एंगुलर का काम है, तो मैंने कहा हाँ, मुझे स्प्रिंग बूट एंगुलर आता है। उन्होंने एक छोटा-सा असाइनमेंट दिया, इंटरव्यू लिया, तो देखे कि हाँ, इसके बेसिक्स स्ट्रॉन्ग है, इसे अच्छा आता है, तो ठीक है। ऐसा।
हुँ, हुँ। ठीक है, तो DSA important, non tech skill में?
नॉन टेक में तो क्या मतलब कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी होनी चाहिए, पेशेंस होना चाहिए, आप अच्छे से बात करें।
कम्युनिकेशन स्किल का।
एक गलती और मैं बताता हूँ जो अक्सर करते हैं, मैंने भी की थी।
हाँ, हाँ, हाँ।
तो मॉर्गन स्टैनली से पहले मेरा माइक्रोसॉफ्ट में भी मैं हो गया था, मतलब मेरा कोडिंग राउंड क्लियर हो गया था, तीनों दोनों टेक्निकल क्लियर हो गए थे। तो एचआर में मैं रिजेक्ट हुआ था।
अच्छा।
मैंने गलती ये की थी, मैं कंपनी के बारे में पढ़ के नहीं गया था। तो ये सबसे बड़ी गलती करते हैं कि कंपनी के बारे में ज़रूर पढ़ के जाएँ आप, जिसके करें कि वो क्या करती है, उसके क्या-क्या प्रोग्राम है, क्या-क्या टेक्नोलॉजी वो यूज़ करती है।
अच्छा।
तो वहाँ पे मैं माइक्रोसॉफ्ट में रह गया था, इस वजह से मैंने उनके माइक्रोसॉफ्ट अज़्यूर और जो प्रोग्राम्स है मतलब इन सब के बारे में ज़्यादा अच्छे से रिसर्च नहीं की।
तो यार जैसे डीएसए आपने बोला इम्पोर्टेंट है, तो डीएसए में जैसे आपने जब इंटरव्यू दिया, आपने बोला फर्स्ट राउंड मेरा डीएसए हुआ था, तो उसमें किस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए थे लगभग, अगर एक आइडिया देना हो तो?
हाँ, तो मतलब इसमें देखिए जो डीएसए के प्रॉपर डेटा स्ट्रक्चर पे ऑनलाइन कोडिंग राउंड में तो मेरे ग्राफ्स वगैरह इन सब पे आए थे, लेकिन इंटरव्यू में मुझ पे डीपी से पूछे गए थे, ट्राई डेटा स्ट्रक्चर, मतलब जो स्टैंडर्ड डेटा स्ट्रक्चर्स हैं उन पे वो लॉजिकल बिल्डिंग ज़्यादा देखते हो ना, ये नहीं कहा था जावा का सी प्लस प्लस क्या है, बस आप कैसे सोचो वो ये मतलब उन्हें कोड से ज़्यादा एल्गोरिथम चाहिए था कि आप कैसे सोच पा रहे हो।
हुँ।
तो मैं बोलूँगा लीट कोड पे मीडियम लेवल के क्वेश्चन में कैसे, मैं हमेशा से लीट कोड पे प्रैक्टिस करता हूँ।
लीट कोड पे मीडियम लेवल के क्वेश्चंस। अच्छा, आप हमेशा से लीट कोड पे प्रैक्टिस किया आपने?
हाँ। हाँ, मतलब मेरे अराउंड 900 प्लस क्वेश्चंस मैंने लीट कोड पे सॉल्व कर लिए हैं और मेरी डेली स्ट्रीक भी है।
अच्छा।
मैं पिछले जुलाई से वो डेली जो क्वेश्चन आता है वो मैं लगातार सॉल्व कर रहा हूँ। अ अ, एवरी डे लीट कोड पे एक डेली क्वेश्चन आता है।
हाँ, तो ये चीज़ यहाँ पे भी शो करता है कि आप कंसिस्टेंट रहो, जो भी काम कर रहे हो आप कंसिस्टेंट रहो, तभी आप 900 से ज्यादा क्वेश्चंस कर सकते हो।
कंसिस्टेंट वही।
और एक बार होता है क्या है कि जब आप क्वेश्चंस करते जाते हो तो प्रैक्टिस अपने आप से होती जाती है, चीजें आती जाती हैं।
वही। वही, वही प्रैक्टिस।
लोगों, लोग क्या करते हैं कि वो 2 4 10 क्वेश्चन करते नहीं है, उनको बस सीखना होता है कि मतलब विद इन फ्यू डेज या कैसे 2 दिन में सीख जाएँ, वो इधर उधर हाथ पैर मारते रहते हैं, लेकिन वो कंसिस्टेंट नहीं रहना चाह रहे हैं कि भाई हम एक स्टार्टिंग से लेकर एंड तक चीजों को जाएं, क्वेश्चंस करें, प्रैक्टिस करें, सारी चीजें करें।
वही आ हाँ, हो हाँ, वही ये नहीं होगा। नहीं होगा। हुँ। हाँ, वही उससे
मतलब सिंपल सी बात कहें तो मेहनत आपको करनी ही होगी अगर करना है तो, चीजें करना है तो।
ए वही कंसिस्टेंट मतलब करनी इस स्टार्टिंग में 10-15 दिन दिक्कत आएगी, नहीं होगा एक भी क्वेश्चन बट आगे होने लगेंगे, जब बनने लगेंगे उससे खुशी नहीं मिलने की आपको। स्टार्टिंग में हो सकता है सिंपल क्वेश्चन भी ना बने, फिर बनने लगेंगे, ये श्योर है बनने लगेंगे।
तो आपने डीएसए की जो प्रोग्रामिंग थी वो कौन सी लैंग्वेज में की थी?
जावा, मैं जावा ही मैं मैं मैंने हाँ, मैं फर्स्ट ईयर पूरा पाइथन, जेंगो वगैरह ये सब करा था, फिर सेकंड ईयर से मैं थर्ड सेम से आते ही मैंने बस जावा पकड़ ली, उसके सिवा अब तक मैं बस जावा ही कर
<laughs> जा, जावा में ही की थी आपने। चलो भाई, तो आ, बस एक क्वेश्चन अपने चैनल से रिलेटेड पूछूंगा, तो learn code with durgesh ने कैसे हेल्प किया आपको?
बस हेल्प क्या सब कुछ इनने किया है, मैं यही बोलूँगा। अभी भी जितने भी मेरे जूनियर्स वगैरह हैं, मैं सबको सजेस्ट करता हूँ, मैंने कहा इनसे करो, जितने मेरे बैचमेट्स भी, ये आपने पूरा स्प्रिंग, स्प्रिंग बूट इतने अच्छे तरीके से सिखा दिया, प्रोजेक्ट्स इतने अच्छे बनवा दिए, कंसेप्ट्स क्लियर कर दिए, इससे बढ़िया बात क्या हो सकती है। सारे जावा के बेसिक्स क्लियर कर दिए, ऊप्स की वीडियोस आपने अ, उनकी डाल रखी है, कलेक्शन फ्रेमवर्क की, मल्टी थ्रेडिंग की, मतलब एवरीथिंग आई थिंक सब कुछ अवेलेबल है। अब तो मर्न स्टैक भी डालने लगे, मोंगो एंड रिएक्ट, नोड वगैरह इन सब के भी।
हाँ जी, तो thank you so much Vaibhav. बस लास्ट चीज पूछना चाहूंगा यार, आप पब्लिक प्लेटफॉर्म पे बैठे हो तो अपने जूनियर्स वगैरह को या जो जॉब के लिए या internship के लिए कह सकते हैं कि, अ, रेडी हो रहे हैं, तैयार कर रहे हैं या चाह रहे हैं internship, तो उनके लिए कुछ बोलना चाहोगे आप या कुछ सजेशन देना चाहोगे?
मैं यही बोलना चाहूँगा हाँ, सजेशन में मैं यही बोलना चाहूँगा बस पहली बात कंसिस्टेंसी कि आप कीजिए, थोड़ा हो सकता है लेट मिले लेकिन मिलेगा, रिजल्ट पक्का मिलेगा, आप करते रहिए बस कोडिंग जो मतलब स्किल्स डेवलप कीजिए, आप पे जॉब खुद आएँगी, सीधी बात है, स्किल्स डेवलप कीजिए।
चलो thank you so much Vaibhav Agarwal ji, आप चैनल पे आए, अपना, अपना कीमती टाइम आपने दिया है। तो बस इसी के साथ मैं एंड करना चाहूँगा ये वीडियो, और आपसे कनेक्ट करते रहेंगे।
Thank you.
अभी आप जॉब लोगे तो फिर से आपका इंटरव्यू करेंगे, ठीक है। और गाइस आप भी अगर इंटरव्यू करना चाह रहे हो, आप मुझसे एक्सपीरियंस शेयर करना चाह रहे हो, तो learn code with durgesh at the rate gmail dot com अपना सीवी और अपना ऑफर लेटर भेज सकते हो।
बिल्कुल।
वहाँ पे मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ईमेल आईडी डाल दूंगा। चलिए अब बाय बाय, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं किसी और एक्सपीरियंस पर्सन के साथ जो ऑलरेडी जॉब या फिर internship ले चुका हो। Bye bye.